Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं लेके आई हूँ टेबल टेनिस के rules, measurements, cup and trophy अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अपना स्कोर चेक कीजिए। एंड दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी फिजिकल एजुकेशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, जिसमें से थियोरेटिकल टॉपिक सभी कंप्लीट हो गए हैं। एंड 100 से ज़्यादा video previous year MCQs question के हैं बनाए गए हैं एंड चैप्टर वाइज MCQs का भी प्रैक्टिस कराया गया है। और डेली बेसिस में मैं आपकी MCQs practice करा रही हूँ सभी खेलों के गेम के rules, measurements and cup and trophy के। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है, टेबल टेनिस खेल की शुरुआत किस देश से हुई? तो टेबल टेनिस खेल की शुरुआत इंग्लैंड में हुई 19वीं शताब्दी के दूसरे मध्य में। और दोस्तों प्रथम बार शुरू में इस खेल को गोसिमा, विफ वैफ, फ्लिम फ्लेम कहा गया और इसको पिंग पोंग भी नाम दिया गया। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि पिंग पोंग किस खेल को कहा जाता है, तो टेबल टेनिस को। और गोसिमा, विफ वैफ, फ्लिम फ्लेम ये सब भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, टेबल टेनिस कैसा खेल है, इंडोर है कि आउटडोर है? तो यह इंडोर खेल है। नेक्स्ट, टेबल टेनिस बॉल के निर्माताओं ने इस खेल का नाम क्या रखा? तो पिंग पोंग नाम रखा, यानी पिंग पोंग नाम 1901 में ब्रिटिश के उत्पादक J Jacks and Sons Limited ने इसका नाम रखा। नेक्स्ट है, पहले टेबल टेनिस खेल को लोग किस समय खेलना पसंद करते थे? तो इसको रात के खाना खाने के बाद खेलना पसंद करते थे। नेक्स्ट है, पिंग पोंग एसोसिएशन का नाम बदलकर टेबल टेनिस एसोसिएशन कब रखा गया? तो 1926 को। नेक्स्ट है, भारतीय टेबल टेनिस एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? तो 1937 को। जैसा कि दोस्तों इसकी स्थापना जो है 1926 में ही विश्व टेबल टेनिस संघ यानी कि ITTF के द्वारा ही हो गया था, बट इसको मान्यता मिली थी 1937 को। नेक्स्ट है दोस्तों कि टेबल टेनिस को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो इसको ओलंपिक खेलों में 1988 सियोल दक्षिण कोरिया में शामिल किया गया एंड एशियाई खेलों में 1958 टोक्यो जापान में शामिल किया गया। नेक्स्ट है, टेबल टेनिस खेल को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया? तो 1958 टोक्यो जापान में शामिल किया गया। नेक्स्ट है, विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन मुंबई में कब किया गया? तो 1952 में किया गया मुंबई में।
जबकि विश्व टेबल टेनिस संघ की प्रथम प्रतियोगिता जो है 1921 में हुआ था, जबकि मुंबई में प्रथम बार हुआ 1952 में। जो मुंबई में यानी कि भारत देश में कहें तो यह किसी भी खेल की पहली विश्व प्रतियोगिता थी जिसका आयोजन एशिया में पहली बार हुआ, नहीं तो यूरोप और अमेरिका में ही ज़्यादातर आयोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेबल टेनिस के खिलाड़ी को क्या कहते हैं? तो टेबल टेनिस के खिलाड़ी को पेडलर्स भी बोला जाता है, केजर्स बोला जाता है आपके बास्केटबॉल के खिलाड़ी को, पुगलिस्ट बोला जाता है बॉक्सर को। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल की विश्व पुरुष टीम प्रतियोगिता के विजेता को कौन सा कप दिया जाता है? तो उसे स्वेथलिंग कप दिया जाता है। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल की विश्व महिला टीम प्रतियोगिता में विजेता को कौन सी कप दिया जाता है? तो कार्बिलान कप दिया जाता है। तो विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता में जो पुरुष वर्ग का जीतता है तो स्वेथलिंग कप, महिला वर्ग का जीतता है तो कार्बिलान कप। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल में विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? तो 1921 में। नेक्स्ट है विश्व टेबल टेनिस संघ की स्थापना कब हुई? तो विश्व टेबल टेनिस संघ यानी कि इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन ITTF की स्थापना 1926 में किया गया। इसका हेडक्वार्टर लोसाने स्विट्जरलैंड और वर्तमान अध्यक्ष थॉमस विकर्ट जर्मनी के। नेक्स्ट है विश्व टेबल टेनिस संघ का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो अधम सरारा। नेक्स्ट है विश्व टेबल टेनिस संघ का 2015 में अध्यक्ष कौन है? तो कान डबरासी और वर्तमान में अध्यक्ष हैं थॉमस विकर्ट। नेक्स्ट है दोस्तों विश्व टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो लोसाने स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है भारतीय टेबल टेनिस संघ की स्थापना कब की गई? तो 1937 में। नेक्स्ट है भारतीय टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल में सर्वप्रथम अर्जुन पुरस्कार किसे व कब मिला? तो जेसी बोहरा को 1961 में मिला। नेक्स्ट है दोस्तों निम्न में से टेबल टेनिस खेल की विश्व एकल पुरुष प्रतियोगिता कौन सी है? तो टेबल टेनिस की विश्व एकल पुरुष प्रतियोगिता है सेट ब्राइडवास कप।
सेट ब्राइडवास कप। नेक्स्ट है विश्व निम्न में से टेबल टेनिस की विश्व एकल महिला प्रतियोगिता कौन सी है? तो जी जॉस्ट कप, जी जिस्ट कप, इसको आपको ध्यान में रखना है, जी जोस्ट कप। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल की विश्व मिश्रित युगल प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो विश्व मिश्रित युगल प्रतियोगिता का नाम है हैदुसैक कप, हैदुसैक कप। एंड दोस्तों अन्य कप एंड ट्रॉफी है, जैसे कि मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि विश्व पुरुष टीम प्रतियोगिता स्वेथलिंग कप है, विश्व महिला टीम प्रतियोगिता कार्बिलान कप है, विश्व एकल पुरुष एकल प्रतियोगिता सेंट ब्राइडवास कप है, विश्व महिला एकल प्रतियोगिता जी जोस्ट कप है, विश्व पुरुष युगल प्रतियोगिता ईरान कप है, विश्व महिला युगल प्रतियोगिता WJ pope trophy है, विश्व मिश्रित युगल प्रतियोगिता हैदुसेक कप है। एंड राष्ट्रीय में कहे भारत देश में तो पुरुष टीम के लिए वर्ना बिलाग कप, महिला टीम के लिए जय लक्ष्मी कप, पुरुष एकल के लिए पीठापुरम कप, महिला एकल के लिए श्रावणकोर कप। तो इसमें से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट है बर्ना बिलाग कप किस खेल से संबंधित है? तो टेबल टेनिस से संबंधित है, पुरुष टीम राष्ट्रीय प्रतियोगिता है। नेक्स्ट है ITTF की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, यानी कि विश्व टेबल टेनिस संघ। इसकी स्थापना 1926 में हुआ था। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल में टेबल की माप क्या होती है? तो टेबल टेनिस खेल में टेबल की माप होती है 2.74 गुणे 1.525 मीटर, यानी कि 2.74 मीटर उसकी लंबाई होती है टेबल की, और उसकी चौड़ाई होती है 1.525 मीटर। यानी कि जो टेबल होता है आपका टेबल टेनिस का, वह उसकी सतह जो सरफेस होता है नीले हरे रंग का होता है और जिसकी रेखाएं होती हैं वो सफेद रंग से चिन्हित किया जाता है। नेक्स्ट है टेबल टेनिस में टेबल की प्लेइंग सरफेस जमीन से कितने फीट ऊंचा होता है? तो वह ऊंचा होता है 2.5 फीट, यानी कि 76 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल की टेबल में कितनी टांगें होती हैं? तो 8 टांगें होती हैं। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल के कोर्ट को दो समान भागों में विभाजित करने वाली सेंट्रल लाइन नेट के लंबवत की मोटाई कितनी होती है? तो 3 सेंटीमीटर।
नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल की गेंद का भार कितना होता है? 2.7 ग्राम, सबसे कम भार इसी का होता है दोस्तों, और सबसे ज्यादा भार मेडिसिन बॉल थ्रो का होता है। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल की गेंद का व्यास कितना होता है? तो 40 mm होता है। नेक्स्ट है टेबल टेनिस खेल के रैकेट पर चिपके रबर की मोटाई अधिक से अधिक कितनी होनी चाहिए? तो 2 mm होना चाहिए। अधिक से अधिक कितनी होनी चाहिए? तो 2 mm। नेक्स्ट है TTFI का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है table tennis federation of India. Next है दोस्तों टेबल के साइड लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो 2 सेंटीमीटर, और सेंटर लाइन की कितनी होती है? 3 सेंटीमीटर। इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है रैकेट की माप क्या होती है? तो जो रैकेट होती है उसकी माप सर्कुलर रूप में आपका 20 सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट है नेट की लंबाई कितनी होती है? जो बीच में नेट लगा होता है टेबल पर उसकी लंबाई होती है
6 फीट, यानी कि इसको हम सेंटीमीटर में करेंगे तो 1.83 सेंटीमीटर होगा।
नेक्स्ट है सर्विस कितने अंकों के बाद चेंज की जाती है? इसमें तो 2 अंकों के बाद सर्विस चेंज की जाती है। नेक्स्ट है मैच कितने पॉइंट का होता है? तो 21 पॉइंट का होता है। जैसा कि इसमें 5 सेट का गेम होता है तो 11-11 अंकों के 5 सेट होते हैं पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए 3 सेट। एंड जो पहले 21 अंक प्राप्त बना लेता है वो उसको विजयी माना जाता है। तो दोस्तों ये था टेबल टेनिस से related most important question. I hope कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए दोस्तों, और डेली बेसिस पे मेरे साथ जुड़े रहिए क्योंकि डेली बेसिस में मैं आपके लिए वीडियोज बना रही हूँ। एंड इसी तरह सभी टॉपिक आपके क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।